बिस्मिल्या रह्मान रहीम आज 5 फेरोरी 2020 हम अपने कश्मीरी भाईयों के साथ यक्जेती का इजहार करते हुए रुकूमत इसिन्द की जानिब से ये वाप मुनक्रत की गई इसमें मेरे साथ गवनर सिन्द साथ, मुशार खोडो साथ, लीडर अपोजिशन फिर्दास चमीम नक्पी साथ, शुबाई वुजरा, शुबाई एसेंबली के मेंबरान, फुर्यत कॉन्फरेंस से भी हमारे नुमाहिंदे हैं, वो भी मौजूद हैं और हर तबके से तालुक रखने वाले लोगों ने इस मार्च में शिर्कत की है, ये मार्च हमने कश्मीर रोड से चाहिद आजम की मजार तक किया है, और इसकी जो सिंबॉलिक वैल्यू है, 1976 में शहीद जुल्फिकार अली भुटो ने कहा था, कि मैं नीन्द में भी कश्मीर पे कोई गलती नहीं कर सकता, मैं वैसे इनसान हूँ, गलती कर सकता हूँ, लेकिन नीन्द में भी कश्मीर पे गलती नहीं कर सकता, और उसी साल उन्हों ने चारो सुबाई दालों खिलाफों में एक रोट का नाम गिया था और ये कश्मीर रोट का नाम रखा गिया था और हम कश्मीर रोट से बानी पाकिस्तान काइद आजम मुहमल अली जिना की मजार पर आने का मक्सद ये है कि जो हमारा नारा है कि कश्मीर बनेगा कश्मीर बनेगा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान ये सिंप्लाइज करता है कि हम कश्मीर रोड से बानिय पाकिस्तान की मजार पे पहुचे हैं आप प्लीज हैं इस एद तजदीद करते हैं के इंशालला ताला कश्मीर को पाकिस्तान का घिस्सा बना के रहेंगे कश्मीर के लोगों की जो राय शुमारी के लिए डिमांड है उसको रिपीट करते हैं और अक्वाम मुत्तहदा और सब मुमालिक से कहते हैं जो कश्मीर में खास तोर पे 5 अगस्त 2019 से जो बरबरियत हिंदुस्तानी हुकूमत ने की हुई है उसका सख्त नोटिस ने और हिंदुस्तान गुजराद के कसाई बूदी के खिलाब इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्तिस में मुकद्मा करें जो इसमें गरीब लोगों को नहते लोगों को मुसल्मानों को एक जुम का निशाना बनाया है और ताजा जो कवानीन हिंदुस्तान में लाए गए हैं उन कवानीन के आने से ये तो बिल्कुल सब को यकीन हो गया है कि काइद आजम मुहमद अली जिना का जो तो कौमी नजरिया था वो बिल्कुल हकीकत पे ममनी था और पूरी दुनिया से ये अपील करते हैं कि जो मजालिम हिंदुस्तान में हो रहे हैं मुसल्मानों पे उसका नोटिस दे मुस्ते मुम्मा से अपील करते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ खड़े हो मुसल्मानों के साथ खड़े हो और हिंदुस्तान को इस जुम से इस बरबरियत से ये वाज़ा करें कि ये हमें कबूल नहीं है मैं सब लोगों का शुक्र गुजार हूँ जिन्होंने हमारा साथ दिया और इस अलामती वाक उतने शिरकत की है आज के दिन पूरे पाकिस्तान में कश्मीर डे के हवाले से हर जगा पे हर तबके के लोग इसकी कश्मीरियों के साथ यक जहती बनाने के लिए इसको अब्जर्व कर रहे हैं और मैं एक बार फिर शुकर गुजारू सबकर जिसने हुकूमत सिंद्ध के इस इनिशिटियमें साथ दिया हूं पाकिस्तान सिर्दान पोच शुक्या जी बिसम लाह रह्मान रहीम पीच में हो यहाँ बिसम लाह रह्मान रहीम आज पांच फर्वरी एक इंत्याई एहन दिन कश्मीर से इजार एक जहती का दिन हर साल मनाया जाता है लेकिन इस साल यह दिन इस तरह से फरक है कि यह पहली बार हुआ है कि कश्मीर को दुनिया की सबसे बड़ी जेल में तबदील कर दिया गया है और पूरी दुनिया यह तमाशा एक तमाशबीन की हैसियत से देख रही है वजीर आज़म इमरान खान ने अपने आपको कश्मीर का सफीर कहा है और सारी दुनिया में कश्मीर के कौज को लेकर गूमे है इस दफ़ा कश्मीर का कौज एक डिफर्ट लेवल पर पहुंच गया है और यह मूदी की महरबानियों से हुआ है कि उसने जो कतल और गारक का सिलसला अब कश्मीर में शुरू किया है जो हमेशे चल रहा था लेकिन अब जिस लेवल पर वो ले गया है अब इसका सिर्फ एक ही हल है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और हिंदुस्तान के इंशालला मेरे मालिक ने चाहा तो जो ये नया बिल वो लाया है मुदी इससे हिंदुस्तान के मजीड टुकड़े होईंगे इंशालला पाकिस्तान अपना केस भरपूर तरीके से कश्मीर का सारी दुनिया में प्रिजेंट कर रहा है हर पाकिस्तानी के दिल की ख्वाइश है कि उनके कश्मीरी बाईयों, बेनों, माओं को ताफूस मिले कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बने और उन लोगों को आजादी मिले जो एक अरसा दराज से जंग लड़ रहे हैं हर पाकिस्तानी हर पाकिस्तान का रहने वाला शहरी चाहे वो किसी सियसी जमाद से तालुक रखता हो सिविल सोसाइटी से तालुक रखता हो किसी तबके से तालुक रखता हो इस एक कौस पर हम सब साथ हैं कच्छे खड़े हैं और आज हमने ये Solidarity Day के उपर ये जो वाक मुनाकिट की है इसके लिए इस वाक में आप देखें कि तमाम लोग तमाम सोसाइटियों से फिक्र रखने वाले लोग मुक्तलिफ फिकर रखने वाले लोग, मुक्तलिफ तबके से तालुक रखने वाले लोग, मुक्तलिफ स्यासी जमातों से तालुक रखने वाले लोग आज इस कॉस पे एक एक होकर इस वाक में हिस्सेदार बने हैं तो ये एक बहुत बड़ा पैगाम हम हिंदुस्तान को देना चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान इस एक बात पर मुत्विक है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इन्शालला जरूर बनेगा दोरत साब ये बताएं के कश्मीर की वजह से आप जबा हो गए एक आई जी की वजह से आप जबा क्यूं नहीं हो जबाद कश्मीर की रहो परोगों साथ